देखो कभी कभी अपने कार्यकाल से दूर भाग जाना भी एक कला है। वो कला मेरे अंदर बहुत पहले से है और वो मैं आगे के लिए बेशुमार रखूंगा। है गाइस देखो उसके लिए मैं दिल से सॉरी कह रहा हूँ जिसकी वजह से मैं लेट हो चुका हूँ इतना ज़्यादा कि मैं मतलब बता भी नहीं सकता, जितना मुझे काउंट भी नहीं कर सकता, एक महीने से ऊपर हो चुका है। खैर फिलहाल आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Aggression vs Rusher के बारे में। देखो गाइस इसके पहले वीडियो भी AGGRESSION I mean Rusher के ऊपर ही थी, बट वो थोड़ा डीप डाउन वीडियो थी। उसको देखने के बाद अब ये वाली वीडियो देखना ताकि तुम्हें बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल पाए चीज़ों के बारे में और Aggression के बारे में, और बेसिकली Aggression पार्टिकुलरली Rusher के बारे में, मतलब रशर के रोल के अंदर Aggression का रोल क्या होता है और क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। सो या guys welcome back to XC Gaming. देखो यार एक वीडियो डालने के बाद जो अगली वीडियो आने का गैप ड्यूरेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, मतलब एक्सटेंड कर जाता है अपनी लिमिट से बहुत ज़्यादा। तो उस चीज़ के लिए दिल से सॉरी गाइस। पता है इन सब चीज़ों का कोई रीज़न नहीं है, सिर्फ एक छोटा सा रीज़न ये है कि मैं अपना टाइम निकाल नहीं पाता हूँ बेसिकली, और टाइम निकालने के साथ साथ मुझे एक प्लेस चाहिए होता है रिकॉर्ड करने के लिए, वो मुझे एक एनवायरनमेंट या फिर कह सकते हो उसको एक रूम या स्पेस वो मिल नहीं पाता है। इस वजह से मतलब बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है। और इसका सबसे बड़ा मेजर रीज़न ये है कि मैं ट्रैवल बहुत ज़्यादा करता हूँ, इस वजह से थोड़ा टाइम का ड्यूरेशन भी बढ़ जाता है। ठीक है गाइस, तो आज के वीडियो में बस तुम यही कुछ सीख पाओगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक ई स्पोर्ट्स प्लेयर के अंदर, वो बेसिकली होना ही चाहिए। अगर तुम रशर हो तो ये वीडियो प्लीज़ तुम एंड तक देखना, अगर तुम रशर नहीं हो, सपोर्टर का रोल प्ले करते हो तो गाइस इस चीज़ को भी तुम देख सकते हो, मतलब एक तरीके से आप साइड बाय साइड इसको देख के अपने आप को कंपेयर कर सकते हो रशर से, ताकि कभी भी अगर तुम्हें जरूरत पड़े रशर बनने की तो तुम सपोर्टर से अपना रोल स्विच कर सको आसानी से, और जिसमें तुम्हें क्या कहते हैं लैक ऑफ डिफिकल्टीज, मतलब तुम्हें डिफिकल्टीज ना फेस करनी पड़े या फिर लैक ऑफ माइंडसेट ना देखना पड़े कि तुम्हें माइंडसेट नहीं पता है चीज़ों के बारे में, स्ट्रेटजी नहीं पता है, कैसा मूव करना है, क्या करना है, वो सब चीज़ें तुम्हें अच्छे से पता होनी चाहिए। तो इस चीज़ के लिए तुम्हें बेसिकली दोनों रोल पे एकदम स्टक होना पड़ेगा। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं। देखो ये तो सबको पता होता है कि Aggression कब दिखाना चाहिए, मतलब वैसे तो बहुत लोगों को नहीं पता होता है, बट चीज़ों को समझोगे अगर तुम एक रशर, अच्छे रशर हो तो तुम्हें हर चीज़ पता होगी Aggression के बारे में और अपने रोल के बारे में। बेसिकली जो चीज़ तुम कर रहे हो अगर तुमको उसी चीज़ के बारे में नहीं पता तो सबसे बेकार क्वालिटी ये होती है एक एथलीट के अंदर। तो प्लीज़ इस चीज़ के ऊपर स्टक रहो कि, तो, कि तुम जो भी रोल परफॉर्म करते हो, कोई भी रोल हो, रशर ही मैटर नहीं करता, कोई भी रोल स्पेसिफिक रोल परफॉर्म कर रहे हो तो उसमें तुम्हें देखो यार मिनिमम जो रिक्वायर्ड चीज़ें बेसिक चीज़ें वो तो तुम्हें पता होनी चाहिए कि रश कैसे करते हैं, कौन से कैरेक्टर कॉम्बिनेशन होते हैं और कौन सी कैरेक्टर कॉम्बिनेशन कौन से मैच में लगानी चाहिए। सपोज अगर तुम रश मैच खेल रहे हो, मतलब अगर तुम्हारा टूर्नामेंट है और उस टूर्नामेंट में तुम रश परफॉर्म करोगे, तुमको टेबल पॉइंट से मतलब नहीं है क्योंकि तुम ऑलरेडी क्वालिफाइड हो, सिर्फ तुम्हें किल पॉइंट चाहिए वहां से तुम, ताकि ओवरऑल अपनी स्टैंडिंग को मेंटेन कर सको। हमेशा रश गेम प्ले करो, Aggression दिखाओ, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। बस इस चीज़ का तुम ध्यान में रखना, ये चीज़ ध्यान में रखना कि मिनिमम अगर तुम अच्छा टूर्नामेंट खेल रहे हो तो मिनिमम दस पंद्रह बीस किल से मतलब कम करना ही मत। देखो यार, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बताता हूँ अभी के टाइम पे जो टूर्नामेंट चल रहा है और जो आने वाला टूर्नामेंट है, आने वाला मेटा है, उसमें बहुत जमीन आसमान का फर्क है। जितना मैं देखो प्रिडिक्ट तो नहीं कर सकता क्योंकि गेम का कोई भरोसा नहीं है, कब आए गेम कब चला जाए। और हाँ एक और चीज, गेम के ऊपर कभी भी निर्भर मत होना, मतलब इसके ऊपर रिलाई मत होना, इंडिपेंडेंट है ना, गेम के ऊपर फोकस करके अपना करियर मत देखना। जो भी यंग एज के पीपल हैं उनको मैं मना कर रहा हूँ, I mean young age के लोग उनको मना कर रहा हूँ, प्लीज इस चीज का ध्यान देना तुम। और देखो गाइस पहली चीज तो ये, कब Aggression नहीं दिखाना चाहिए, हम फिलहाल इस टॉपिक पर बात करते हैं, बाकी चीज तो होती रहेंगी। देखो गाइस पहली चीज, ये चीज हमेशा याद रखना, अभी के मेटा में आने वाले मेटा में जमीन आसमान का फर्क होगा, मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ। तुम्हें मतलब जस्ट पहले बताया। तुम्हें यह भी पता है अगर तुम पुराने एथलीट रह चुके हो FFIC जब जीती थी इंडिया तब का मेटा देख लेना और आज के मेटा से कंपेयर कर लेना। रिवाइवल तक सब कुछ तुम मिला लो, रिवाइवल, रोटेशन, जोन होल्डिंग और रैंक रैंक कैसे पुश करते थे बंदे, मतलब जोन कीपिंग में मतलब उसका यूज करते थे, एक जोन कीपिंग मेथड है उसका यूज करते थे, Aggression का भी यूज करते थे। मतलब ये सारी चीजें अगर तुम ओवरऑल रिवॉल्व करके बताओ, फ्लैंकर क्या होता था पहले के टाइम पे, असॉल्टर भी बहुत सारे लोग बंदे यूज करते थे, मतलब अलग अलग रोल थे और अलग अलग तरीके के उनके स्पेसिफिकेशन थे। लेकिन गाइस आज के टाइम से बहुत अलग है ये सब। आज के टाइम में रिवाइवल की वजह से लोग क्या करते हैं, प्रेशर है बंदा तो वो AGGRESSION करके अंदर घुसेगा, अगर नहीं मार पाएगा तो टीममेट को बोलेगा रिवाइव कर दो। ये सबसे नेगेटिव पॉइंट है, मैं तुम्हें बता रहा हूँ। अगर अगर रिवाइवल चला गया पूरा का पूरा गेम तुम्हारा फ्लॉप हो जाएगा, तुम किसी भी काम नहीं आओगे गाइस, मैं तुम्हें लिटरली बता रहा हूँ। कभी भी रोटेशन के टाइम पे कभी भी अगर बंदा रोटेशन कर रहा है, I mean तुम्हारे टीम का जो टीममेट है, जो फिर I mean अगर आप आईजीएल हो या फिर कोई और आईजीएल है, जो भी रोटेशन ले रहा है उस टाइम पे कभी भी उसको मतलब डिक्लाइन जो अपोज मत करना, कि कभी भी ये मत बोलना कि भैया हाँ हम अभी मत लेते हैं, हम नहीं लेते हैं, मतलब रोटेशन नहीं लेते हैं, अभी थोड़ा सा रश कर देते हैं, देख लेते हैं, क्योंकि लोअर बंदे हैं, I mean इनके पास उतनी फायर पावर नहीं। ये सोच करके कभी भी अगर तुम जोन होल्डिंग कर रहे हो या फिर जोन रोटेशन ले रहे हो तो कभी भी उस टाइम AGGRESSION मत दिखाना। इससे देखो तुम्हारे पास कई सारे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ते हैं। पहली चीज तो तुम्हारा क्लैश हो सकता है, जोन होल्डिंग या फिर जोन रोटेशन के टाइम पे कभी भी तुम अगर फाइट ले रहे हो तो तुम्हारे क्लैशेस होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरी चीज तुम्हारी थर्ड पार्टी हो सकती है, मतलब लिख के ले लो एकदम हंड्रेड एंड टेन परसेंट श्योर हूँ थर्ड पार्टी हो ही जाएगी, और इससे तुम एलिमिनेट हो जाओगे। एलिमिनेशन से तुम्हारे चांसेस बहुत कम रहेंगे कि तुम अपने टेबल में परफॉर्मेंस को इंक्रीमेंट पे ला पाओ या फिर तुम कंपीट कर पाओ। And guys if I shift to next point then between fight कभी भी AGGRESSION मत दिखाओ। देखो अच्छी टीम में ये नहीं होता कि वन टू वन फाइट ही लेना है, मतलब कभी भी अच्छी टीम के प्लेयर्स ये नहीं करते कि हमें भैया हम रशर है तो वन टू वन फाइट लेंगे, बाकी स्नाइपर वाला तुम अपना देख लो, असॉल्टर वाला तुम हमको सपोर्ट कर देना, सपोर्टर तो सपोर्ट करेगा ही, अगर कोई एक रशर और है तो वो भी मेरे साथ चलाएगा, वो भी मुझे सपोर्ट कर देगा, मैं भी मतलब टू इंटू टू या फिर वन टू मतलब वन इंटू वन फाइट कर लूंगा वन टू वन, और उसमें मैं किल पॉइंट निकाल लूंगा। देखो कभी भी ये सब मत करना, जब टीममेट पास ना हो तो इंगेज करो बट सेफली करो। इसका मतलब नहीं समझे, बातों को समझो, भावनाओं को समझो, समझ जाओगे। कभी भी अगर टीममेट पास ना हो और अगर तुम अपने प्लेयर को कॉल दे चुके हो, पहली चीज तो कॉल देना, हमेशा हमेशा बोलता हूँ कॉल देना। तो जब तुम फाइट कर रहे हो या फिर रश कर रहे हो तब उस टाइम तुम कॉल दोगे तो तुम्हारा टीममेट या तुम्हारा सपोर्टर या तुम्हारा जो स्नाइपर प्लेयर वो क्या बोलेगा, हल्का सा कवर में छोड़ करके बाहर आके मतलब फाइट लो ताकि मैं तुम्हें कवर दे पाऊँ, ठीक है, तुम तुमको कवर दे पाऊँ ताकि तुम डैमेज तुम कम लेकर एलिमिनेट कर पाओ आसानी से। देखो ये चीज तो बोलेगा बोलेगा अच्छा रशर है, मतलब अच्छा सॉरी सपोर्टर है, अच्छा या फिर बैकग्राउंड सपोर्टर क्या कहते हैं, सॉल्टर है वगैरह है वगैरह है, तो इस चीज का तुम ध्यान में रखो। लेकिन सबसे बड़ी चीज ये होती है जब भी तुम वन टू वन फाइट में एंगेज कर रहे हो तो कभी भी कॉल ऐसी हरकतों वाली कॉल मत देना कि हाँ मतलब यहाँ पर बहुत सारे बंदे हैं। अगर तुम्हें लग रहा है एक बंदा है तो प्लीज एक बंदे की कॉल दो, और अगर तुम्हें लग रहा है मल्टीपल बंदे आ सकते हैं या तुम्हें लग रहा है कि चांसेस तुम्हारे क्लैश होने के हैं या फिर तुम्हें लग रहा है थर्ड पार्टी हो जाएगी तो वन वैसे ही मतलब वैसी कॉल दो जिससे तुम्हारा स्नाइपर प्लेयर है वो अलर्ट हो जाए। क्योंकि आज के मेटा के अकॉर्डिंग ना तो रशर सेफ खेलता है ना ही स्नाइपर प्लेयर सेफ खेलता है, क्योंकि उसको पता है अगर मैं मरूंगा तो रिवाइवल के चांसेस हैं, क्योंकि वहां पर एक रिवाइवल का ऑप्शन दिया हुआ है जहां से तुम दोबारा से रिस्पॉन हो सकते हो। लेकिन इस चीज का तुमको एक सरप्लस में नहीं लेना है, इस चीज को एक नेगेटिव एस्पेक्ट में लेके हुए खेलना है। टीममेट पास ना हो तो फाइट इंगेज करो, लेकिन फाइट इंगेज करने का मतलब ये नहीं सीधा घुस जाओ अंदर वन टू वन फाइट लेने लगो। इसका मतलब ये है कि एक एक छोड़ करके जितने बंदे हैं तुम उनको थोड़ा थोड़ा डैमेज देते जाओ और खुद को कवर में लाते जाओ और थोड़ा बैकअप लेते जाओ, अपने टीममेट की तरफ बढ़ते जाओ। उनको फंसा करके अपने टीममेट की तरफ बढ़ोगे तो उनका ध्यान अपने से मतलब तुमसे हट करके I mean उनसे अपने प्लेयर से खुद से हट करके तुम पे आ जाएगा, जिससे तुम्हारा ध्यान क्या होगा, अपने टीममेट पे जाएगा और टीममेट तुम्हारे सपोर्ट दे करके उस टीम को एलिमिनेट करने के चांसेस इंक्रीमेंट में डाल देंगे और जिससे तुम उनको एलिमिनेट भी कर पाओ। समझ में आया? ये सब छोटी छोटी चीज़ें यूज करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। देखो गाइस, तीसरी चीज़ की बात करूँ तो वो होता है अननेसेसरी रश। आज के टाइम पे रिवाइवल की वजह से ही जो पूरा गेम है, रिवाइवल और पोर्टल, ये दो चीज़ें हैं जिनकी वजह से बंदे बहुत ज़्यादा अननेसेसरी रश करते हैं। आज के गेम प्ले में देखा है खुले सांड की तरह रश करते हैं। मतलब अगर तुम्हें लग रहा है कि सामने वाला बंदा ग्रेनेड से या फिर क्या कहते हैं छोटे छोटे मिली वेपन से, मतलब मिली वेपन मतलब तुम समझ रहे हो ना मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ, फ्लैशबैक वगैरह हो गई और क्या कहते हैं जो फ्रीज ग्रेनेड्स हो गए उनकी बात कर रहा हूँ, उन सब चीज़ों से, या फिर डैमेज बहुत कम है तो इन सब चीज़ों से, और मतलब सॉरी बहुत ज़्यादा है तो अगर डैमेज बहुत कम है तो जो लॉन्ग रेंज वेपन होती है फिर जो मिड लॉन्ग रेंज वेपन होती है उन सबसे एलिमिनेट कर सकते हो, तुम्हें पता है क्योंकि तुम्हारे पास ज़्यादा चांसेस है एलिमिनेट करने के, तो तुम खुला फिर भी घुस रहे हो। सबसे बेकार चीज़ है, कोई माइंडसेट नहीं, कोई रोटेशन नहीं, कोई स्ट्रेटेजी नहीं, कोई कॉल्स नहीं। सबसे बद्दी चीज़ है गाइस, अगर तुम ये कर रहे हो तो इससे तुम्हारे गेम प्ले पर डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ेगा। अगर तुम सोच रहे हो कि ये सब करके तुम अपनी स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करके तुम अगर किल गेन कर रहे हो तो तुम्हें लग रहा है तुम आगे भी अच्छा परफॉर्म करोगे, तब तो उस टाइम के लिए तो परफेक्ट हो जाओगे उस मेटा के लिए, बट आगे मेटा में तुम सर्वाइव नहीं कर पाओगे। देखो मैं यही चीज कहता हूँ, अगर तुम जो पुराने मेटा से सीखे हो उस चीज को ना भूल करके, भूलना बिल्कुल नहीं है, उस चीज को तुम कैरी फॉरवर्ड करके उस चीज को हल्का सा तुम ट्रांसम्यूट करने की कोशिश करो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। जरूरी नहीं है कि वो सब चीजों को भूल जाओ, वहां पर कहीं इंप्लीमेंट नहीं करना है पुराने मेटा का, बिल्कुल नहीं। पुराने मेटा से जो चीजें तुमने सीखी है वो नए मेटा में इंप्लीमेंट करना है, बस नए मेटा को ध्यान में रखते हुए। अगर नया मेटा AGGRESSION का नहीं है, रश का नहीं है, तो बिल्कुल रश नहीं करना है। नया मेटा सपोर्ट का नहीं है, I mean क्या कहते हैं जोन रोटेशन का नहीं है, तो बिल्कुल रोटेशन उस तरीके से नहीं लेनी जिस तरीके से जोन मेटा मतलब के अकॉर्डिंग सारे प्लेयर्स ले रहे हैं। जोन होल्डिंग अच्छे से नहीं कर पाते हो तो उन चीज को सीखो, क्योंकि मेटा वैसा नहीं है। देखो चीजें मेटा के अकॉर्डिंग चलती हैं, क्योंकि देखो एक टाइम पीरियड के लिए तुम्हें वो सारी चीजें अच्छी लगेंगी, लेकिन कुछ टाइम के बाद वो सब चीजें तुम्हें नॉर्मल लगने लगेंगी, ऐसा कि तुम ये तुम्हारी डेली लाइफ का है तो वो तुम्हें बिल्कुल डिफरेंट नहीं क्रिएट करके देगा, जैसे तुम्हारा इंटरेस्ट पूरा खत्म हो जाए। देखो मैंने ये इसलिए बोला, ये मैंने इसलिए पॉइंट इंक्लूड किया क्योंकि देखो गाइस रश इसलिए नहीं करने के लिए मैं मना कर रहा हूँ। सीरियस टूर्नामेंट में कभी मतलब कभी भी पोजीशन नहीं छोड़नी चाहिए। एग्जाम्पल मैं तुम्हें देख के बताता हूँ, अगर कभी भी तुम सपोज हाई एल्टीट्यूड पे हो और तुम्हारा बंदा लो एल्टीट्यूड पे, I mean तुम्हारा टीममेट लो एल्टीट्यूड पे है, तो उस केसेस में तुम्हारे पास चांसेस ज्यादा है और तुम सोच रहे हो कि मैं अपनी अलग स्ट्रेटेजी, अपना अलग माइंडसेट करके इनको मैं क्या बोलते हैं कवर कर लेता हूँ, जोन में आने से इनको रोक लेता हूँ, टू इंटू टू स्प्लिट होने के बाद इनको आसानी से कवर कर लूंगा। ये सब चीजें अगर तुम्हारे दिमाग में ख्याल में ला, मतलब अब तुम्हारे दिमाग में ख्याल आ रहा है तो सबसे बेकार चीज है। क्यों? कभी भी तुम्हारे पास हाई एल्टीट्यूड है उसको कभी मत छोड़ो, कभी मत छोड़ो। मैं तो कह रहा हूँ अगर तुम्हारे पास पोजीशन, और देखो जो दो चीज का हमें ध्यान रखना, या तो अपनी पोजीशन, दूसरा जोन। अगर जोन के और अपनी पोजीशन के अकॉर्डिंग तुम चल रहे हो और तुम्हें लग रहा है कि तुम एकदम परफेक्ट जगह पे हो, तब भी तुम अपना हाई एल्टीट्यूड छोड़ रहे हो, तुमसे बड़ा बेवकूफ मैंने आज तक नहीं देखा, आज तक नहीं देखा ना देख पाऊंगा। अगर तुम ये सब चीजें कर रहे हो तो सबसे बेकार चीज है। इसलिए मैं मना करता हूँ कि देखो इन सब चीजों से तुम्हारे ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। नेगेटिव इंपैक्ट पड़ने का मतलब यह है कि तुम अपने टीममेट को भी खो सकते हो। अगर तुम अपनी पोजीशन छोड़ दोगे तुम्हारी थर्ड पार्टी भी हो जाएगी, क्योंकि उस टाइम जोन भाग रहा होगा और अगर जोन मूव कर रहा होगा उस टाइम पे बहुत सारे टीममेट अलग भी बैठे होंगे। सीरियस टूर्नामेंट में और सारे जितने भी टीममेट हैं या फिर जितने भी तुम्हारे अपोनेंट है, सॉरी अपोनेंट की बात कर रहा हूँ, टीममेट नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, अपोनेंट्स तुम्हारे जितने भी हैं वो तुम्हें सिर्फ टारगेट करके यही देखते हैं कि कब ये टीम अपनी पोजीशन छोड़ेगी, कब इसकी पोजीशन पे मैं अपनी सीट एक्वायर कर लूंगा साथ इनको एलिमिनेट करने के साथ साथ किल पॉइंट उठाऊंगा सिर्फ और सिर्फ जोन कीप करके। बहुत सारे अलग अलग माइंडसेट होते हैं। देखो मैं तुम्हें सीरियसली बताऊं तो कोई ना कोई एक टीम तुमको टारगेट कर लेती है या फिर दो टीम मिलकर टारगेट कर लेती है। सब बड़े टूर्नामेंट में खेलोगे तो तुम्हें पता चलेगा, हमेशा फेयर टूर्नामेंट नहीं होते। उन सब चीज़ों से तुम्हें बचने के लिए तुम्हारे पास सिर्फ एक चीज़ होनी चाहिए, तुम्हारा माइंडसेट और तुम्हारी एक्यूरेसी कितना तो परफेक्ट है। इन सब चीज़ों को मेंटेन करने के लिए तुम्हें टूर्नामेंट खेलना पड़ेगा और टूर्नामेंट खेलने के लिए तुम्हें अपनी प्रैक्टिस को कंटिन्यू रखना पड़ेगा। कंटिन्यू रखने के लिए तुम्हारे पास एक्सपीरियंस का होना बहुत जरूरी है और एक्सपीरियंस के होने के लिए तुम्हें खेलना ही पड़ेगा। मतलब कुल मिला के तुम अपना टाइम देना पड़ेगा और टाइम देने के साथ साथ तुम्हें चीज़ें नहीं सीखनी पड़ेंगी। हमेशा पुरानी चीज़ों को लेकर तुम आगे फॉरवर्ड नहीं बढ़ सकते मतलब। और लास्टली मैं एक पॉइंट बताना चाहूंगा, वीडियो लंबी हो रही है बट फिर भी इंपॉर्टेंट है तो सुनते हो। हमेशा शॉर्ट रेंज लोग प्रेफर करते हैं। रशर का मतलब शॉर्ट रेंज, ये अगर तुम्हारे दिमाग में ख्याल है तो गाइस ये गलत है। रशर का मतलब शॉर्ट रेंज नहीं होता। रशर का मतलब बिल्कुल भी शॉर्ट रेंज नहीं होता कि हमेशा घुस के मारो, AGGRESSION नहीं होता। कभी कभी फाइट ग्रेनेड से भी ली जाती है, मिड लॉन्ग रेंज वेपन से कभी यूज किया जाता है, लॉन्ग रेंज वेपन्स कभी यूज किया जाता है। हमेशा फाइट शॉर्ट रेंज में नहीं होती। रशर का मतलब ये नहीं है कि जो बंदा एकदम अंदर AGGRESSION दिखा के मार रहा है। गाइस रशर का मतलब ये है कि जो बंदा खुद की मूवमेंट को दिखा करके, I mean खुद के अंदर एक रशिंग पावर जनरेट करके जो अपने अपोनेंट्स है उनको डैमेज दे रहा है, उसको एक तरीके का रशर कहते हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तुम बहुत दूर से मार रहे हो तो वो सपोर्ट का काम कर जाएगा, बट फिर भी एक तरीके से तुम काम अच्छा कर रहे हो तो तुम रशर में अपने आप को बोल सकते हो। इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा फिनिश करना होता है, इसका मतलब ये होता है कि तुम जितने अच्छे तरीके से अपने टीममेट को बचाते हो, सेव करते हो अपोनेंट से, और जितने बेहतर तरीके से तुम अपोनेंट को डैमेज देते हो ताकि तुम अब तुम्हारे टीममेट्स मिल करके कोऑर्डिनेट कर करके डोमिनेट कर कर उनको एलिमिनेट कर पाए, वो एक होता है बेहतर रशर। हमेशा शॉर्ट रेंज, हमेशा AGGRESSION एक रशर का रोल नहीं होता गाइस, इस चीज को समझना, ठीक है। तो this is all about today's video. Video थोड़ी लेंदी थी बट देखो यार, चीजें अगर तुम समझते जाओगे एक रिदम में, एक रो में, तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा एज कंपेयर टू मतलब क्वांटिटी। तुम समझ रहे हो ना, क्वांटिटी की जगह मैं क्वालिटी प्रेफर करूँ तो ज्यादा ही बेहतर रहेगा। तो वही मैं चीजें कर रहा हूँ, इसलिए डिले ज्यादा हो जाता है, तो इस चीज के लिए दस सॉरी। एंड गाइस आज के वीडियो में इतना ही, तब तक की जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।
That's the best lead we have, soldier.